नमस्कार साथियों, आपने UP triple S C PET exam दिया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इस वीडियो को दो मिनट पूरा अंत तक ज़रूर देखें ताकि मैं आपको बता सकूं कि रिजल्ट को लेकर आयोग ने क्या दी है एक और बुरी खबर। क्या है बुरी खबर और जिन लोगों के साथ ऐसा हो गया है अब उनका क्या होगा। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो में बात करूंगा। तो अगर आप फ्री study material चाहते हैं लेखपाल का, एनटीपीसी का, ग्रुप डी का, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का चैनल है, उसको जाइए और ज्वाइन कर लीजिए और भरपूर मात्रा में फ्री पीडीएफ्स डाउनलोड करिए। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है अमर उजाला की ऑफिशियल वेबसाइट और इस वेबसाइट पर यह न्यूज़ निकली है कि यूपी ट्रिपल एस सी दो हज़ार इक्कीस सवालों के सही जवाब देने पर भी मिल सकते हैं कम नंबर। क्या आपको पता है इस नियम के बारे में? साथियों, यही वो नियम है जिसके बारे में बात करने वाला था कि कौन सी बुरी खबर है। यही बुरी खबर है कि अगर आप सही सवालों के जवाब दिए हैं तो भी आपको कम नंबर मिलेंगे। तो सब सोचने वाली बात है कि सही सवालों के जवाब देने पर हमें सही अंक मिलने चाहिए, सटीक अंक मिलने चाहिए, यहाँ पर कम अंक क्यों मिलेंगे, क्या है वो नियम? साथियों, जैसे कि आप जानते हैं UP triple S C PET जब आयोजित किया गया था तो उसी में नोटिफिकेशन में पहले ही साफ साफ बता दिया गया था कि अगर ये परीक्षा एक से अधिक पाली में होगी तो इसमें नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था लागू की जाएगी। ठीक है, नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था। अब आप जैसे जानते हैं कि 24 अगस्त को पेट एग्ज़ाम हुआ था और वो दो शिफ्ट में कंडक्ट हुआ था, फर्स्ट शिफ्ट सेकंड शिफ्ट, तो इसलिए अब इसमें नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था की जाएगी। अब ऐसी स्थिति में क्या होता है कि कुछ साथियों को, जैसे जो मेरा दोस्त है उसको लगेगा मेरी शिफ्ट में, पहली शिफ्ट में एक प्रश्न जो है कठिन आए और मुझे लगेगा कि मेरी शिफ्ट में प्रश्न जो है वो सरल आए, तो दोस्त कहेगा कि मुझे अंक मिलने चाहिए, नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था होनी चाहिए क्योंकि मेरी शिफ्ट में कठिन थे और मेरे दोस्त की शिफ्ट में सरल थे, तो बिल्कुल नॉर्मल व्यवस्था होनी चाहिए। इसलिए नॉर्मलाइजेशन व्यवस्था में ऐसा होता है कि जो हार्ड शिफ्ट रहती है उन सभी साथियों के कुछ अंक बढ़ा दिए जाते हैं, यानी मार्क्स जो है इंक्रीज कर दिए जाते हैं, इंक्रीज कर दिए जाएंगे। अब ये तीन भी हों, चार भी हों, पाँच भी हों, कितने भी मार्क्स इंक्रीज कर दिए जाते हैं। अगर आपने रेलवे का एग्ज़ाम दिया होगा तो उसमें मैंने आठ से नौ अंक भी बढ़ते देखा है, तो ये हो जाता है। और जो नॉर्मल शिफ्ट थी जिसमें प्रश्न जो है सरल रहे होंगे तो उनके शिफ्ट के कुछ जो है मार्क्स घटा दिए जाते हैं। ये तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं। लेकिन साथियों, मैं इस व्यवस्था का विरोध करता हूँ, मुझे ये पसंद नहीं है व्यवस्था, क्योंकि अगर हार्ड शिफ्ट है तो हार्ड शिफ्ट वालों की आप इंक्रीज़ कर दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, चलिए ठीक है। लेकिन आप जो नॉर्मल शिफ्ट में एग्ज़ाम दिए हैं, जिनके सवाल सही हैं, जिन्होंने पूरा पेपर हल किया है, अगर आप उनके प्रश्न जो है डिक्रीज़ करेंगे, उनके अंक घटाएंगे, कम करेंगे, तो ये गलत बात है। ऐसे बहुत से साथी हैं जिन्होंने बढ़िया एग्ज़ाम की तैयारी करके गए थे, उनको सारे सवालों के जवाब आते थे, तो उन्होंने तो पूरा एग्ज़ाम सही किया है, लेकिन उनके साथ उनके अंक घटेंगे, कम करेंगे, तो ये गलत बात है। ऐसा नहीं होना चाहिए। हम इसका पुख्ता से विरोध करते हैं। आयोग को ऐसी व्यवस्था लागू नहीं करना चाहिए। अगर आपको बढ़ाना है तो हार्ड शिफ्ट वालों के आप बढ़ा सकते हैं, लेकिन डिक्रीज़ किसी के मार्क्स मत करिए। मेरा ये आपसे निवेदन है।
तो अगर आप UP triple S C PET exam की तैयारी करते हैं, एनटीपीसी की तैयारी करते हैं, ग्रुप डी की तैयारी करते हैं, तो आप इस चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि मैं सभी एग्जाम से संबंधित पल पल की अपडेट लाता रहता हूं, चाहे वो वैकेंसी से रिलेटेड हो, सिलेबस से रिलेटेड हो या कोई नोटिस हो, मैं लाता रहता हूं। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
जैसा कि आप अच्छी तरह जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में राजस्व लेखपाल की बम्पर वैकेंसी आने वाली है, क्योंकि आप जानते हैं कि UP triple S C PET exam conduct हो चुका है, अब सीधा एग्जाम राजस्व लेखपाल के लिए होना है। तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ चयन आयोग द्वारा आयोजित की जानी है राजस्व लेखपाल की भर्ती परीक्षा। तो इसको लेकर चक्षु पब्लिकेशन की यह किताब आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। अगर आप राजस्व लेखपाल की भर्ती परीक्षा में बैठने जा रहे हैं, अगर आपने UP triple S C PET exam दे दिया तो आपके लिए यह पुस्तक बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस पुस्तक को यूपी ट्रिपल एस सी आयोग का जो स्टैंडर्ड सिलेबस है राजस्व लेखपाल का, उसी हिसाब से इस पुस्तक को डिजाइन किया गया है। आपको छः सात पुस्तकों का बंडल खरीदने की ज़रूरत नहीं है, केवल यही पुस्तक पर्याप्त है आपके राजस्व लेखपाल की भर्ती परीक्षा के लिए, क्योंकि इस पुस्तक में आपको मिलती है सामान्य Hindi, गणित, सामान्य ज्ञान, ग्राम समाज एवं विकास और समसामयिकी यानी करंट अफेयर। इस पुस्तक में प्रत्येक चैप्टर को बिल्कुल संपूर्ण थ्योरी के साथ, कंप्लीट थ्योरी के साथ डिटेल में आपको समझाया गया है। उसके साथ ही राजस्व विभाग से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी है, जिसके लिए आप भटकते रहते हैं, कहीं इधर इस पुस्तक को खरीदेंगे, कहीं उस पुस्तक को खरीदेंगे। तो इस पुस्तक में चक्षु पब्लिकेशन की राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा की इस पुस्तक में आपको सारी जानकारी एक ही जगह आपको मिल जानी है। तो ये पुस्तक आपकी परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है, एक रामबाण साबित होगा और इसमें अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला है। आइए मैं आपको दिखाता हूं। इस पुस्तक में आपको 1200 प्लस पाठ्यक्रम अनुसार यानी चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 1200 प्लस आपको मिल जाएंगे। एक सॉल्व पेपर आपको मिल जाएगा प्रीवियस ईयर का। तो इस किताब की सबसे पहली खूबसूरती है कि ये देख लीजिए आप, राजस्व लेखपाल का पुराना सैंपल पेपर बिल्कुल हल है, बिल्कुल डिटेल सोल्यूशन के साथ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अब मैं बात करता हूँ इसके दूसरे महत्वपूर्ण बिंदु की। जैसे ही आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन खत्म करते हैं, उसके साथ ही आप यहाँ पे देखेंगे कि सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की डिटेल थ्योरी आपको दी गई, बिल्कुल सामान्य भाषा में, बिल्कुल आप अच्छे से आसानी से समझ सकते हैं। तो ये अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज है, ऐसे ही हूबहू आपको प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। तो अगर आप इस पुस्तक को खरीदना चाहते हैं, अपनी नौकरी एक पक्की करना चाहते हैं, राजस्व लेखपाल बनना चाहते हैं, अपने सपनों को साकार करना चाहते हैं, तो अभी जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फ्लिपकार्ट, अमेजॉन जैसे आपको सही लगे इस बुक का ऑर्डर प्लेस करिए और यह पुस्तक आपको आपके नज़दीकी बुक सेलर पर जरूर मिल जाएगी। अगर आप राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा की तैयारी को और धार देना चाहते हैं तो इसकी आप प्रैक्टिस बुक भी खरीद सकते हैं, ये भी नज़दीकी बुक सेलर पर आपको मिल जाएगी। और इसके साथ ही ग्राम समाज एवं विकास की भी पुस्तक आपके बुक सेलर पर मिल जाएगी और गाइड भी मिल जाएगी। तो अभी जाइए, ऑर्डर प्लेस करिए और अपने सपनों को साकार करिए।